सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। समास के भेद इसको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं और इससे पूर्व के व्याख्यानों में हम द्वंद्व समास पर चर्चा कर रहे थे। आज हम द्वंद्व समास के एक और भेद को लेकर उस पर चर्चा करने के उपरांत हम नए समास, एक शेष समास पर चर्चा करेंगे। द्वंद्व समास में प्रत्ययों की बात आती है तो द्वंद्व समास करने के बाद एक प्रत्यय आता है, टच प्रत्यय, और उसके लिए हमारे पास सूत्र है कि वो किस प्रकार के शब्दों से किस प्रकार के पदों को वो समा प्रत्यय होता है। तो उस पर हमारे सामने एक सूत्र है, द्वंद्वात चु द श हांतात समाहारे। तो इस सूत्र के अंदर आपके पास जो शब्द हैं उनको यदि हम अलग करें तो पहला जो पद है वो द्वंद्वात है, उसके बाद चु अर्थात चवर्ग, द वर्ण, श मूर्धन्य, ह, और उसके बाद है अंतात। तो हा अंतात मतलब ह अंतात और समाहारे। तो इस प्रकार से जब शब्दों को अलग करते हैं तो वृत्ति के अनुसार इस सूत्र का जो अर्थ बनता है वो है चवर्गांतात द श हांतात च द्वंद्वात टच स्यात् समाहारे। तो यहाँ पर द्वंद्व समास में यदि वो समास चवर्ग में समाप्त हो रहा हो, अर्थात समास के अंत में चवर्ग के अंतर्गत आने वाला कोई वर्ण हो, और या फिर वो समास द में समाप्त हो रहा हो, या मूर्धन्य श में समाप्त हो रहा हो, या ह में समाप्त हो रहा हो, तो ऐसे द्वंद्व समास के बाद टच प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है, परंतु समाहार अर्थ में ही होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि द्वंद्व समास इतरेतर योग और समाहार दोनों अर्थ में होता है, परंतु इतरेतर योग में जब द्वंद्व समास करते हैं तो टच प्रत्यय नहीं होता। समाहार अर्थ में जब द्वंद्व समास किया जाता है तभी टच प्रत्यय होता है। तो एक एक के उदाहरण से हम समझेंगे। तो चवर्ग में समाप्त होने वाले आ, समस्त पद को टच प्रत्यय होता है, उसका उदाहरण आपके सामने है वाक त्वचम। ये समस्त पद है। जब हम इसका विग्रह करते हैं तो ये विग्रह होता है वाक्च त्वक्च।
हम सब जानते हैं कि हम जब विग्रह लौकिक रूप में करते हैं तो सविभक्तिक करते हैं और द्वंद्व समास में यहाँ दोनों पद में प्रथमा विभक्ति लगाकर वाच शब्द से वाक और त्वच शब्द से त्वक रूप निष्पन्न होता है। तो इसीलिए जब हम विग्रह करते हैं लौकिक तो उसमें हमने कहा वाक च त्वक च, तो दो पृथक पद हैं, परंतु जब हम उनका अलौकिक विग्रह करते हैं तो इनकी मूल प्रकृति को लेते हैं, तो मूल रूप में वाच शब्द है। तो अलौकिक विग्रह में वाच सु प्रथमा विभक्ति और त्वच सु प्रथमा विभक्ति। तो जब इस प्रकार से अलौकिक विग्रह होता है तो यहाँ पर समाहार अर्थ में तेषाम समाहारः, यहाँ समा समाहार अर्थ में वाच और त्वच दोनों में द्वंद्व समास होता है, चार थे द्वंद्व सूत्र से। और समास करने के बाद इनके विभक्ति इत्यादि का लोप करने के बाद हमारे पास जो रूप बचता है वो होता है वाच त्वच। अब यहाँ पर वाच त्वच को सबसे पहले, क्योंकि समस्त पद हो गया, एक ही पद हो गया, तो जो यहाँ हमारे पास सूत्र प्राप्त होता है चो को, अर्थात जो वाच का च है उसको हम क्या कर देते हैं, को, अर्थात कवर्ग। तो चवर्ग के स्थान पर कवर्ग होकर चकार के स्थान पर क हो जाता है। तो हमारे पास क्या होता है, वाक और त्वच। त्वच चकार हलंत है, ये ध्यान रखना चाहिए। अब हमारे पास जो भी सूत्र आपने देखा उस सूत्र के अनुसार द्वंद्व समास में यदि समास के अंत में च हो, चवर्ग हो, तो उसको टच प्रत्यय लग जाता है। तो यहाँ पर हमारा च में समाप्त होने वाला द्वंद्व समास है और समाहार अर्थ में हुआ है, इसलिए यहाँ समास के अंत में टच प्रत्यय लगेगा और टच प्रत्यय का अमात्र शेष रहता है। तो च हलंत के स्थान पर च में अ मिलाने पर वो अदंत रूप बन जाता है। तो जब अदंत रूप बन जाता है तो फिर सु समास को में सु और सु के स्थान पर अतो अम सूत्र द्वारा अम, क्योंकि नपुंसकलिंग होता है समाहार अर्थ में, तो अमी पूर्वा से पूर्व रूप होकर हमें वाक त्वचम ये द्वंद्व समास में रूप प्राप्त होता है। यदि हम टच प्रत्यय नहीं करते हैं तो फिर वाक त्वचम नहीं बनकर वाक त्वच ही रूप, वाक त्वक रूप रहेगा। इसी प्रकार से देखिए अब ये था कि चवर्ग, उसके बाद दकार हो, द हो, तो जैसे शमी और दृशदम, ये हमारा समस्त पद है। तो शमी च और दृशद च, यहाँ पे दृशद द हलंत है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, चार थे द्वंद्व से जब हम द्वंद्व समास करते हैं और अलौकिक विग्रह जब इसका करते हैं तो शमी सु और दृशद सु, तो समास करने के बाद हमारे पास शमी दृशद ये समस्त पद प्राप्त होता है। और क्योंकि ये द्वंद्व समास है, समाहार अर्थ में है, इसलिए यहाँ पर समास के अंत में हम टच प्रत्यय का प्रयोग करेंगे और जिस प्रकार से वाक त्वचम में हमने प्रयोग किया, उसी प्रकार शमी दृश्यदम में भी सु को अम और अमी पूर्व से पूर्व रूप होकर रूप निष्पन्न होगा। इसी प्रकार से देखिए, क्योंकि चवर्ग का उदाहरण हो गया, द का उदाहरण हो गया, श, अर्थात श में समाप्त होने वाला जो द्वंद्व समास है, समाहार अर्थ में किया जाए तो टच प्रत्यय होता है। तो जैसे वाक्त्विषम, वाक्त्विषम को जब हम लौकिक विग्रह करेंगे तो वाक् च त्विट च, त्विष शब्द का प्रथमा विभक्ति एक वचन में ट्विट रूप बनता है। तो वाक् च त्विट च लौकिक और वाच सु और त्विष सु, क्योंकि त्विष शब्द मूल रूप में है। तो जब हम इसको समास करके अन्य कार्य करते हैं तो वाक वाच त्विष और च के स्थान पर जब हम क करते हैं तो वाक त्विष हमारे पास रूप बनता है। अब ये द्वंद्व समास है, समाहार अर्थ में हुआ है और श में समाप्त हो रहा है, इसलिए समास के अंत में टच प्रत्यय अ हो जाएगा और फिर शकार हलंत ना रहकर अकारांत हो जाएगा। इस प्रकार से हम सु आदि कार्य करके वाक विषम रूप निष्पन्न करते हैं। अब हमारे पास एक और है ह। ह में समाप्त होने वाले द्वंद्व समास का भी उदाहरण देखना है। जैसे है छत्रोपानहम, तो यहाँ पे है छत्रम च उपानत च, उपानत का अर्थ होता है जूते, तो यहाँ छत्रम च उपानत च और तयो समाहारा, उपानत यहाँ पे नहीं होगा, उपानहो होगा, क्योंकि जूते हमेशा दो ही होते हैं। तो जब हम विग्रह करेंगे तो हमें इन चीजों का ध्यान भी रखना है। तो छत्रम च उपानहु च, और फिर इसको समाहार अर्थ में चार ते द्वंद्व से समास करते हैं तो हमारे पास छत्र और उपानह हलंत हकार रूप रहता है। तो और छत्र के अ और उपाना के उ, इन दोनों के स्थान पर हमें संधि करनी है। आद गुणा से ओ, तो छत्रोपान ये हलंत रूप होता है, हकार में समाप्त हो रहा है ये समास, इसलिए समास के अंत में टच प्रत्यय लगाकर छत्रोपानहम ये रूप निष्पन्न होता है। अब सूत्र में कहा गया है कि समाहार अर्थ में ही जब द्वंद्व समास होता है तभी टच प्रत्यय होता है। तो जब समाहार अर्थ में नहीं होता तब टच प्रत्यय नहीं होगा। जैसे उदाहरण है प्रावृत शरदौ, प्रावृत शरदौ समस्त पद है, और जब इसका हम लौकिक विग्रह करते हैं तो ये होता है प्रावृत और शरद च, ये दोनों ऋतुएं हैं, इनका इतरेतर योग द्वंद्व समास होगा जो है वर्षा ऋतु और शरद शरद ऋतु। इनका समाहार अर्थ में नहीं हुआ समास तो इतरेतर द्वंद्व समास चार थे द्वंद्व सूत्र से करने के बाद हमारे पास प्राविट शरद रूप बनता है। अब यहाँ द में समाप्त हो रहा है यद्यपि द्वंद्व समास भी है, परंतु समाहार अर्थ में नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ टच प्रत्यय तो नहीं होगा। अब टच प्रत्यय नहीं होगा तो प्राविट शरद यहाँ पे श के स्थान पर संधि का सूत्र हमने किया है षष्ठो अटी, अर्थात झय प्रत्याहार का वर्ण हो, उसके बाद श हो और उसके बाद अट प्रत्याहार का वर्ण हो तो श के स्थान पर छ हो जाता है। तो यहाँ पे हम संधि का भी प्रयोग देख लेंगे। प्रावृत ट या झय प्रत्याहार के अंतर्गत आता है, उसके बाद श है और उसके बाद अ है जो अट प्रत्याहार के अंतर्गत आता है, इसलिए श के स्थान पर संधि के इस नियम के अनुसार छ हो जाएगा। तो हमारे पास जो रूप बनता है वह है प्रावृत शरद, श के स्थान पर छ होकर। और फिर क्योंकि ये दो के लिए प्रयुक्त हुआ है, इसलिए जब सु की उत्पत्ति करेंगे तो प्रथमा विभक्ति द्विवचन में औ होगा और फिर प्रावृत शरदौ ये हमारे पास रूप निष्पन्न होगा। तो इस प्रकार से द्वंद्व समास में जितने भी कार्य होते हैं उन सब का विवेचन हमने यहाँ पर इस सूत्र तक समाप्त कर लिया है। आ, उसके बाद देखिए मैं आपके सामने एक नया प्रकरण लेकर उपस्थित हूँ और वो प्रकरण है जिसको भट्टोजी दीक्षित ने नाम दिया एक शेष समास। तो समास की श्रृंखला में उन्होंने इसको समास का नाम दिया और उस समास को क्या कहा, एक शेष समास। अब एक शेष का तात्पर्य है जो एक ही शेष रहे, ऐसा समास। अब देखिए इस पर भी हमें विचार करना है कि क्या एक शेष को समास माना जाए या ना माना जाए, क्योंकि आचार्यों ने यद्यपि भट्टोजी दीक्षित ने यहाँ एक शेष को समास का नाम दिया है, परंतु आचार्यों ने इस पर चर्चा करते हुए कहा कि इसको हम समास नहीं कह सकते हैं, वास्तव में ये समास का अपवाद है, तो इसे हम अपवाद के रूप में ले सकते हैं। तो क्योंकि ये आगे जो विवरण आएगा, जो सूत्र आएंगे, वो समास के ऊपर प्रयुक्त होते हैं, समास से संबंध रखते हैं, इसलिए संभवतः आचार्य भट्टोजी दीक्षित ने यहाँ एक शेष को समास के रूप में लिया है। तो एक शेष का, जैसा कि मैंने आपको बताया अर्थ, कि एक शेष में अनेकों के स्थान पर एक का रह जाना। पाणिनि संक्षेप को उनका प्रिय है। वो चाहते हैं कि जितना भी संक्षिप्त रूप में बात की जाए वो अधिक से अधिक अर्थ को द्योतित करे, ये उनका प्रयोजन है। और उसी प्रयोजन का एक ये परिणाम भी है, ये एक शेष। तो आ, सबसे पहले एक शेष को समझने का प्रयास करेंगे कि एक शेष का अर्थ है कि जैसे हम किसी व्यक्ति बात करते हैं किसी के विषय में, तो जब हम शब्द प्रयोग करते हैं तो चाहे वहां पे एक हो चाहे वहां पे हजारों हो, हमारा प्रयोजन यही होता है कि हम एक एक के लिए उस शब्द का प्रयोग करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कहीं पर वानर हैं, बहुत सारे ढेरों वानर हैं, तो जब मैं वानर शब्द का प्रयोग करती हूँ तो मैं प्रत्येक वानर के लिए मैं उस शब्द का प्रयोग करना चाहूंगी। ऐसा नहीं मैं चाहूंगी कि किसी एक को कर दिया और बाकियों को मैंने छोड़ दिया। तो ये प्रयोजन होता है कि जब हम शब्द का प्रयोग करते हैं तो जो अर्थ, प्रत्येक अर्थ के लिए उसका प्रयोग हो। तो ये एक बहुत ही लंबी प्रक्रिया है कि हम एक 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 के लिए उस शब्द का प्रयोग करें। तो इसी जो प्रक्रिया को देखते हुए आचार्य पाणिनि ने एक नियम बनाया, एक सूत्र बनाया, और वो सूत्र मैं आपके सामने रखती हूँ। वो एक शेष के संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र है, और वो सूत्र है स्वरूपाणाम एक शेष एक विभक्तौ। ये सूत्र आचार्य भट्टोजी दीक्षित ने इसको विभक्ति प्रकरण में दिया है, या इसको विभक्ति नहीं, इसको जो है शब्द रूप का जो प्रकरण है उसमें उन्होंने दिया है, शब्द रूपों का वर्णन करते हुए। तो यहाँ इस सूत्र का अर्थ समझना आवश्यक है, इससे आगे पहले कि हम आगे बढ़ें। तो इस सूत्र का अर्थ है स्वरूपाणाम, अर्थात जो शब्द स्वरूप समान रूप वाले होते हैं, और एक विभक्त और एक ही विभक्ति में जब उनका प्रयोग किया जाता है तो एक शेष, उनमें से एक ही शेष रहता है। तो देखिए, जब जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, मान लीजिए हम राम शब्द है, तो अगर कई राम हैं तो हम राम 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 इस प्रकार से उन अनेकों के लिए हम एक शब्द, अनेकों के लिए एक एक शब्द में प्रयोग करना पड़ता है, यदि हमारे पास ये नियम या ये सूत्र ना हो। परंतु इस सूत्र का के अनुसार यदि हम किसी को जैसे एक ही विभक्ति का प्रयोग करके मैं कहती हूँ राम ने, तो मैं इस राम ने, इस राम ने, इस राम ने, इस प्रकार से मैं हर राम के लिए कहना चाहती हूँ, और ने कर्ता के रूप में ही मैं कहना चाहती हूँ। तो यही और सर, स्वरूप है, अर्थात राम ही है। मैं राम ने, कृष्ण ने, मोहन ने अगर करती हूँ तब ये नियम नहीं है। ये नियम कहता है कि जो एक ही रूप वाले हैं, समान रूप है सबका, और एक ही विभक्ति में प्रयोग कर रहे हैं तो और एक से अधिक शब्दों का हमें प्रयोग करना है तो हम उतने सभी का प्रयोग ना करके उनमें से एक ही शेष रह जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि एक शेष रहता है तो फिर उन अनेकों का अर्थ कैसे प्राप्त होगा? तो अनेकों का अर्थ एक जो शेष बचता है वो उन सभी के अर्थ का वाचक होता है। तो वो किस प्रकार से होता है? तो Sanskrit में विभक्तियों का प्रयोग, Sanskrit में विभक्तियां प्रयुक्त की जाती हैं, जैसे प्रथमा विभक्ति, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो जब हम एक से अधिक अर्थात दो के लिए बात करते हैं तो दो राम ना कहकर, राम राम इस प्रकार से ना कहकर एक ही राम का प्रयोग करते हैं और विभक्ति के द्वारा ये स्पष्ट कर देते हैं कि यह दो राम हैं। तो वो विभक्ति द्विवचन द्विवचन की विभक्ति लगाएंगे, क्योंकि दो राम के विषय में हम कह रहे हैं, तो फिर औ विभक्ति लगाकर हम रामौ। तो एक शेष रहा, परंतु विभक्ति के द्वारा जो अवशिष्ट नहीं है उसका भी बोध हो जाता है। तो ये संक्षेप का बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है, कार्य है जो आचार्य पाणिनि ने इस सूत्र के माध्यम से किया। अब इसी प्रकार से देखिए, दो से अधिक यदि समान रूप वाले और एक ही विभक्ति में प्रयुक्त होने वाले शब्दों का हम प्रयोग करना चाहते हैं तो हम दो से ज्यादा तीन भी हो सकते हैं और असंख्य भी हो सकते हैं। तो इसलिए उसके लिए हम बहुवचन का प्रयोग करते हैं उस विभक्ति का। तो जैसे हम राम राम राम, दो से अधिक रामों को के लिए राम ने राम ने राम ने इस प्रकार प्रयोग करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे राम शब्द ही शेष रह जाएगा और उससे फिर हम बहुवचन की विभक्ति जस लगाएंगे और फिर जो है प्रत्यय लगाएंगे जस, और फिर राम जस और रामा ये रूप बनता है। तो इस प्रकार से एक शेष का अर्थ है कि अनेकों में से एक का शेष रह जाना और उसके द्वारा प्रत्यय लगाकर, विभक्ति के प्रत्ययों का प्रयोग करके उसका जो है वाचक हो जाना, ये एक Sanskrit व्याकरण के महत्वपूर्ण then है और संभवतः इसी कारण से Sanskrit को बहुत ही समृद्ध भाषा कहा जाता है, क्योंकि थोड़े से शब्दों में व्यापक से व्यापक बात को Sanskrit में कहा जाता है। अभी हमने ये सूत्र किया कि समान रूप होना चाहिए और एक विभक्ति में होना चाहिए तो एक शेष रहता है। अब यहाँ वार्तिक है एक, और वार्तिककार ने कुछ इसमें और अधिक जो है डाला है और उन्होंने कहा कि विरूपाणामपि समर्थानाम, तो अभी सूत्र तो स्वरूपों के लिए समान रूप वालों का एक शेष करता है और वार्तिककार के अनुसार यदि वो विरूप हों, अर्थात उनका रूप यदि समान नहीं भी होता है, भिन्न भी होता है, लेकिन अर्थ समान है, सम अर्थानाम, अर्थ उनका समान है, तो भी एक शेष और एक विभक्ति में प्रयोग होता है तो भी एक शेष रह जाता है। तो ये भी एक जो है बड़ी महत्वपूर्ण बात है। जैसे हमने कहा वक्रदंडश्च कुटिल दंडश्च, हमने कहा वक्रदंड वाला और कुटिल दंड दंड वाला। अब यहाँ पे देखिए वक्र और कुटिल दोनों का एक ही अर्थ है। वक्र मीन्स टेढ़ा और कुटिल मीन भी टेढ़ा। तो जिसके पास टेढ़ा दंड मीन्स डंडा है, कुटिल डंडा है। तो यहाँ पे देखिए दोनों यद्यपि जो शब्द हैं वक्र और कुटिल विरूप हैं, अर्थात इनका रूप जो है भिन्न भिन्न है। व क र है, कुटिल है, तो समान रूप वाले नहीं है, परंतु दोनों का अर्थ एक ही है। तो वार्तिककार के अनुसार इनमें से दोनों में से एक शेष रहेगा और जो शेष रहेगा वो दोनों ही अर्थों को जो है द्योतित करेगा। तो देखिए दोनों अर्थों का वाचक होगा, क्योंकि वक्रदंड का भी वही अर्थ है, कुटिल दंड का भी। तो वक्रदंडौ शब्द का प्रयोग होता है, क्योंकि द्विवचन दो हैं, तो वक्रदंडश्च कुटिल दंडश्च वक्र दंडौ, और वक्रदंडौ क्योंकि दो हैं तो दो के लिए अविभक्ति लगाई एक ही शब्द से। और यदि हम कहेंगे कुटिल दंडश्च वक्रदंडश्च, तो कुटिल दंड भी शेष रह सकता है और वो भी उससे जो है प्रथमा विभक्ति द्विवचन में प्रयोग करके वो दोनों का वाचक होगा। तो निर्णय ये हुआ कि समान रूप वाले तो एक ही अर्थ वाले और एक विभक्ति में प्रयोग करने वाले अनेक शब्दों के को आ, में से एक ही शेष रहेगा और विभक्ति प्रयोग के द्वारा उन सब का बोध हो जाता है। परंतु वार्तिक के अनुसार समान रूप नहीं भी है परंतु अर्थ समान है तो भी उनमें से एक शेष रहता है और विभक्ति का प्रयोग, उसका वचन का प्रयोग करके विभक्ति में उसका बोध अनेकों का कर दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये तो है एक सामान्य नियम जो कि हम सुबंत प्रकरण में इसका प्रयोग देखा जाता है, क्योंकि जब हम शब्द रूप करते हैं तो इस सूत्र की आवश्यकता होती है। अब यहाँ पर जो बात मैंने आपसे कही कि एक शेष को समास माना गया है या समास के अंतर्गत आचार्य भट्टोजी दीक्षित ने रखा है, तो इसका भी तो कोई ना कोई प्रमाण या कोई प्रयोजन मिलना चाहिए। तो जैसा कि मैं समझती हूँ कि क्योंकि समास में जो है इसका प्रयोग देखा जाता है, समास करने के बाद इसका प्रयोग देखा जाता है। तो इस दृष्टि से जो मैं आगे आने वाले सूत्रों में आपको बताऊंगी भी, तो इस दृष्टि से उन्होंने एक शेष समास के रूप में कहा है, तो हो सकता है इसलिए, अन्यथा यहाँ पर एक शेष जो है इसको समास के अंतर्गत ना रख के समास के अपवाद के रूप में माना जा सकता है। अब समास के अपवाद के रूप में मानने के लिए भी तो हमें कुछ तर्क हमारे पास होना चाहिए। तो क्योंकि जब हम समास करते हैं एक से अधिक पदों का, तो समास करने के बाद उन पदों को हम एक साथ रखते हैं और समस्त पद बनाते हैं, ना कि उन सभी पदों में से एक पद शेष रखते हैं। तो एक शेष समास को समास ना कह के समास के अपवाद के रूप में हम कह सकते हैं कि समास में तो हम जितने भी पदों में समास करते हैं उन सबका प्रयोग करते हैं समस्त पद बनाकर, लेकिन एक शेष में हम उनमें से एक का ही प्रयोग करते हैं और वो समास प्रकरण में समासों पर भी लागू होता है, जिसका विवेचन आगे किया जाएगा। तो यदि देखा जाए तो ये एक शेष समास से भी संबंधित है, लेकिन ये समास नहीं कहा जा सकता, क्योंकि समास में हम पदों को लोप नहीं करते हैं। परंतु अब यहाँ आगे जो आपके सामने उदाहरण आएंगे या सूत्र आएंगे, उनमें किस समास में किन शब्दों का एक शेष रह जाता है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। तो अब आपके सामने जो अगला सूत्र है जिसमें एक शेष रहता है, उससे संबंधित सूत्रों में वो सूत्र है पुमान स्त्रिया। अब क्या तल्लक्षण चेदैव विशेषः। अब यहाँ पे पुमान और स्त्रिया, अब यहाँ पे आ, सूत्र है और इसमें दो शब्द है पुमान और स्त्रिया, और इसका अर्थ है कि स्त्रिया स्त्रीवाचक वाचक शब्द के साथ पुमान शब्द पुल्लिंगवाचक पुरुषवाचक शब्द का जब प्रयोग होता है तो पुरुषवाचक शब्द जो है वो शेष रहता है। और उसमें फिर हम जो हमने कहा स्वरूपाणाम रूप समान होना चाहिए, तो उसी को स्पष्ट कर, करते हुए भट्टोजी दीक्षित ने कहा तल लक्षणाश्चेदैव विशेषः। अब क्या है कि उनमें भेद केवल क्या होना चाहिए, केवल मात्र उनके प्रत्यय का ही भेद होना चाहिए। मतलब पुरुषवाचक और स्त्रीवाचक, पुरुषवाचक को स्त्रीवाचक बनाने के लिए जो प्रत्यय प्रयुक्त होता है वही भेद होना चाहिए, अन्यथा स्वरूप में उनका भेद नहीं होना चाहिए, तभी ये जो नियम जो है ये इसका प्रयोग किया जाएगा। तो मैं उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ। हंसी च हंसाश्च। अब यहाँ पे हंसी स्त्रीलिंग है और हंस जो है वो पुल्लिंग है। और हंसी जो है, हंस शब्द का ही स्त्रीलिंग में ङीप प्रत्यय करने के बाद हंसी बनता है, स्त्री प्रत्यय के बाद, और हंस जो है ये पुल्लिंग है। तो जब हम इनको दोनों को समास करते हैं तो हमारे पास लौकिक विग्रह हंस और उसके बाद हंसी सु और हंस सु। और समास करने, जब हम समास कर लेते हैं तो हंसी और हंस रह जाता है। अब देखिए, क्योंकि ये अब जो मैंने सूत्र आपके सामने प्रस्तुत किया है, पुमान स्त्रिया, ये समास पर लागू हो रहा है, तो इसीलिए शायद एक शेष समास कहा, इसको समास के अंतर्गत रखा है। तो यहाँ सूत्र है ये पुल्लिंग शेष रह जाता है और स्त्रीलिंग जो है उसका लोप हो जाता है। तो यहाँ पर केवल मात्र हंस शेष रह जाएगा। और क्योंकि हंसी च हंसश्च दो हैं तो इन दो के लिए औ इसका विभक्ति का प्रयोग होगा द्विवचन का, और हंसौ। अब यहाँ पे देखिए, जब हमें, यदि हमें ये समास या ये नियम नहीं ज्ञात है तो हंसौ शब्द का अर्थ हम आ, दो हंस भी ले सकते हैं, परंतु यहाँ पर हंस शब्द हंस और हंसी दोनों के लिए प्रयुक्त हुआ और एक का लोप हुआ है। अब मैं आपके सामने एक, एक सामाजिक बात बताना चाहती हूँ कि आचार्य पाणिनि के समय में ऐसा लगता है कि समाज में पुरुष की प्रधानता अधिक थी, जो आज भी है, परंतु उस समय क्योंकि पाणिनि के सूत्रों में इसमें भी देखा कि पुल्लिंगवाचक जो है वो ही शेष रहता है, स्त्रीवाचक का लोप हो जाता है। आगे भी इसी प्रकार से हमने सूत्र देखे तो संभवतः कहीं ना कहीं पुरुषों को अधिक महत्व दिया जाता था, वो इस इन प्रयोगों से, इन सूत्रों से हमें ज्ञात होता है। तो इसी प्रकार से देखिए एक और उदाहरण है, जैसे ब्राह्मणश्च ब्राह्मणी च, ब्राह्मण और ब्राह्मणी, इनका भी द्वंद्व समास। देखिए हंस और हंसी च, इनमें भी द्वंद्व समास किया हमने और इतरेतर द्वंद्व समास है। यहाँ भी ब्राह्मणश्च और ब्राह्मणी च, ब्राह्मण पुल्लिंग, ब्राह्मणी स्त्रीलिंग, तो ब्राह्मण सु और ब्राह्मणी सु, जब दोनों में हम समास कर लेते हैं तो हमारे पास जो अन्य कार्य करने पर ब्राह्मण ब्राह्मणी ये शेष रहता है। अब यहाँ पर भी एक पुल्लिंग है ब्राह्मण और एक स्त्रीलिंग है ब्राह्मणी, और दोनों में अंतर केवल मात्र प्रत्यय का है। ब्राह्मणी से स्त्रीवाचक प्रत्यय लगा, लगा है और उससे नहीं लगा, और यही अंतर है, अन्यथा दोनों का स्वरूप और अर्थ समान है। तो इसलिए यहाँ पर द्वंद्व समास करने के बाद पुमान स्त्रिया पुल्लिंग ब्राह्मण शब्द शेष रहता है और फिर ब्राह्मण शब्द से सुविभक्ति है, उसमें द्विवचन है, दो के लिए है तो फिर अविभक्ति होकर आपके सामने ब्राह्मणौ ये रूप सिद्ध होता है। तो ब्राह्मणों का अर्थ दो ब्राह्मण ना होकर यहाँ पर ब्राह्मण और ब्राह्मणी के दोनों के लिए किया गया है। अब यहाँ पर उन्होंने कहा कि जो स्वरूप समान होना चाहिए तो जैसे हंस और वरट वरटा तो हंस जो है और वरटा, ये दोनों एक तो पुल्लिंग है, एक स्त्रीलिंग है, परंतु दोनों का स्वरूप समान नहीं है, इसलिए यहाँ हंस शेष नहीं रहेगा। पुमान स्त्रिया में स्त्रीलिंग वरटा के साथ पुल्लिंग हंस का प्रयोग हुआ है, दोनों में समास होने के बाद यहाँ पर स्त्रीलिंग वरटा का लोप नहीं होगा, हंस शेष रहेगा ऐसा नहीं है, क्योंकि दोनों का स्वरूप भिन्न है। इसी प्रकार से यहाँ पे एक और शब्द है इंद्र इंद्राण्यौ। अब यहाँ पे देखिए इंद्र और इंद्राणी, इंद्रश्च इंद्राणी च, इंद्र और इंद्र की पत्नी इंद्राणी। यहाँ पे ये शंका हो सकती है कि ये तो दोनों समान रूप वाले हैं, तो इनमें तो इनमें से एक शेष क्यों नहीं रहा, इंद्र इंद्राण्यौ क्यों कहा गया? तो इसका कारण ये है कि यहाँ इंद्राणी में जो स्त्री प्रत्यय है ये पुम योगात आख्यायाम सूत्र के द्वारा पुल्लिंग पुरुष के योग के कारण हुआ है, ना कि इंद्र का स्वयं स्त्रीलिंग में प्रयोग हुआ इंद्राणी। तो इसलिए यहाँ पर जो एक शेष ना होकर इंद्र इंद्राणी रहेगा और उसमें द्विवचन में इंद्र इंद्राण्यौ इस प्रकार से रूप निष्पन्न होगा।